तो hello friends, welcome to my YouTube channel mister Y K technical GYAN. और आज मेरे पास अवेलेबल है Samsung Galaxy A35। और आज की इस वीडियो में देखेंगे कैसे आपने सैमसंग के किसी भी फ़ोन के अंदर auto call recording के फीचर को कैसे इनेबल कर सकते हो, चाहे सैमसंग का आपके पास कोई भी फ़ोन क्यों ना हो, चाहे S series, F series, fold series या ए सीरीज़, कोई भी सीरीज़ होगी, इंक्लूडिंग A55 भी क्यों ना हो। अब सिंपली अगर आपको अपने फ़ोन में auto call recording on करना तो यहाँ पर आपको जो कॉलिंग की एप्लीकेशन है उसे आपको ऑन करना होगा। अब जैसे आप यहाँ पर इसे ऑन करोगे, आपको ऊपर तीन डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आप क्लिक करना। जैसे आप यहाँ पर तीन डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे, आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस ऑप्शन पर आप क्लिक करें। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे, आपको ऑप्शन मिल जाएगा रिकॉर्ड कॉल्स का, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आप क्लिक करोगे, आपको बहुत से ऑप्शन मिलेंगे। उसमें आपको पहला ऑप्शन मिल जाएगा auto call recording, show notification recording, records call और delete all recording, old recording का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। आप सिंपली auto call recording को ऑन करते और अगर आप चाहते हो कि भाई कॉल रिकॉर्डिंग के बाद आपको नोटिफिकेशन मिले तो आप उसे ऑफ, नीचे जो ऑप्शन है उसे ऑन करना, नहीं तो आप उसे ऑफ ही रखना। मैं पर्सनली मैं तो उसे ऑफ ही रखता हूँ। लेकिन यहाँ पर सैमसंग ने एक साफ साफ टर्म्स एंड कंडीशन रखी है कि भाई साहब ये एक फ़ीचर दिया गया है सैमसंग की तरफ से, इसका जैसा इस्तेमाल करोगे वो आपके ऊपर डिपेंड रहेगा और कोई भी लीगल चीज़ अगर होती है तो उसमें सैमसंग का कोई भी लेना देना नहीं है, जो कि सिंपल सी बात है। अब जैसे आप कॉल रिकॉर्डिंग को इनेबल कर दोगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन में तो auto call recording on हो चुका है। अगर आप इसे ऑफ़ कर दोगे तो आपको मैन्युअली रिकॉर्ड करने होंगे कॉल। हाँ, मैन्युअली भी आप कॉल रिकॉर्ड यहाँ पर कर सकते हो। उसके अलावा तीन डॉट अगर आप दोबारा क्लिक करते हो, आपको यहाँ पर स्पीड डायलर नंबर्स का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है। और ये जो तरीका है सैमसंग के सभी फ़ोन में सेम ही काम करता है। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करें।